तो हेलो दोस्तों कैसे हो आप लोग आशा है कि आप लोग ठीकी होगे तो स्वागत है आपका यहां पे जी एमार्ज आप सेडो सीजन टू एपिशोर नबर एट में आज जो है हम एक्पिन करेंगे इसको और यहां पे आगे बढ़ने से पहले आप एक छोटी कर दीजगा अगर आप मेरे लिए 40 कमेंट कर दोगे तो मैं आपको अगला पी शोड है वह बहुत लेकी आओंगा तो यह मेरी हाँ जोड के विंति है कि मैं बाहर ख़ड़ों के वीडियो बनाता हूँ मुझे बाहर केड़ों के वीडियो इसलिए बनाने पड़ती है क्योंकि मेरे पास खुद गारूम नहीं है यहाँ जो है वीडियो बनाने के लिए तो प्लीज मुझे इन आवाजों के लिए माफ कीज़ेगा और चैनल स्काइब कर लीज़ेगा और साथ कमेंट कीज़ेगा मुझे सपोर्ट करने के लिए चलिए स्टार्ट करते हैं आपकी वीडियो को कहानी मागे बने से पहले हम जान लेते हैं पिछले कहानी की बातों को जैसा कि हमने पिछले पेश्वर में देखा था कि यहाँ पे जो वाइट टावर की मेंबर होती हो बता यह दिए अपना असली गोल वाइट टावर की मेंबर बोलती है कि गैलेटन ने मेरे पूरे परिवार को मार दिया था और साथी मेरी जो मोम हैं उनको भी मार दिया था सी पावर के चलते फिर वहीं से मैंने आगे चलना सुरू किया और मैं बहुत जादा आगे गई उसके ब सारी चीजे चीजे चीन लूँ जैसे उसने मुझसे सारी चीजे चीन ली है इसलिए मैं जाती हो तुम मेरा इंतजार करना चाहो तो कर सकते हो जिसके बाद जो सीन होता है और हमें यहां पर जो बीटा होती है मार्किट के अंदर और यहां पर पता लगाने आई होती है कोड है उसको इंपर सोलड कर लिया है मुझे जाके जो एलफा है उनको हो रिपोर्ट करना पड़ेगा रिखन में हम इलफा को समित है जिसके नहीं होती यहां पर दो होदी और कि शो कि वह आrekर कि यहां पर फॉर्ट करौई करі उसे ऐसा कहरने की क्या जोट पड़ गई है तुम्हें अंदाजा भी नहीं होगा हमें जहें कितनी दिक्कत हो रही है यहाँ पे जो बंदे हैं वो जो अब जो पैसे हैं उन पे भ्रोसा करना बिल्कुली बंद कर रहे हैं वो यहाँ पे लगाता जो सोने के सिक्के हैं उनको जो खईद रहे हैं और यहाँ पे जो हमारा बैंक है वो भी जो पूरी तरह से खाली हो चुका है हमें जो काफी जादिक्ते हो रही है इससे जो हमारा देश है वो भी जो खत्रे में आ सकता है तब ही हम देखते हैं कि जो बीटा होती है वो यहां पे आ जाती है यह यहां पे जो अलफा होती है उसको बोलती है कि मुझे माफ कीजेगा मैं जो हूँ बीच में आ गए लेकिन जो बात है वो काफी या जरूरी है इसलिए मुझे जो है बीच में आना पड़ा अलफा वोल्ट ये ठीक है तुम जो अपनी बात को यहां पर जो हमें बता सकती हो तो बीटा कहती है ठीक है मैं अपनी बात को जो हमें बताती हो यहां पर और यह यहाँ पे काफे ज़्यदा मुस्किल की बात हो सकती है लेकिन इंका जो प्लैन है वो पूरी तरह से अक्टिवेट नहीं हुआ क्योंकि यहाँ पे जो सुमित है वो बीच में आ गया था और उसने पैसो को यहाँ पे बदल दिया है जिसे उसकी वैल्यू किर गई काफे नीचे साथी जो वीटा होती है यह बोलती है कि मेरे पास एक और रिपोर्ट है यहाँ पे तो अलफा बोलती है कि बता हो तो महारे पास क्या रिपोर्ट है और तो बीटा बोलती है कि मैंने जो shadow है उनके यहाँ पर code को जो है समझ लिए है और उसे decode कर दी है अब मुझे अराम से समझ सकते हैं तो यहाँ पर alpha कहती है यह तो यहाँ पर alpha कहती है ठीक है तो मुझे यह बताओ कि आखिर कार उसके अंदर लिखा क्या है तो यहां बीटा कहती है कि आप इस पर्चे को खुद पढ़ के देखी आप भी समझ जाओगे कि इसके अंदर क्या लिखा है जिसके बाद जो बीटा होती है वो यहां पे जो पर्चा होता है वो दे देती है अलफा को यहां पे जो अलफा होती है उस पर्चे को पाढ़ रही होती है और इस पर्चे में लिखा होता है शैड़ो ने कि मुझे माफ करना लेकिन मैं जो हुँ तुम लोग को धोका देने वाला हूँ मुझे पता है कि तुम लोग जब इस बात को जानोगे तो काफी जह दुखी हो सकते हो तो यह यहां पर बताता है कि मैं जहूं यहां पर एक लड़की के साथ मिल के जो नकली जो पैसा है उसको बनाने वाला हूं उसके बाद जो असली सोना है उसको जहूं यहां पर निकालने वाला हूं और यहां पर जो सबी सोने हैं उनको वहीं पे रखूँगा जहां पर मैंने अपनी बेहन की जान बचाई थी मुझे लगता है कि जो गैटो है उसको यह रुकने का यह सबसे यहां पर असदार तरीका है हम जो हैसा कर सकते हैं इसलिए मैं यह काम करने के लिए खुदी निकल पड़ा हूँ जिसके बाद जो अलफा होती है इस लेटर को बढ़ गए यहां पर रोने लग जाती है और यह बोलती है कि मैंने शैडो को कितना गल्द समझा था यह जो है यहां पर और भी अच्छे काम करने के लिए निकले हूँ है आखिरकार मैं जो शैडो को क्यों नहीं समझ पाई मुझे कुछ भी समझ नहीं आ रहा कि मैं जो हूँ उनके इरादों को यहां पर जो हूँ समझ क्यों नहीं पाई इसलिए हम सारे यहाँ पे जह आजादी से नहीं गूम पा रहे थे जिसकी विए से हमें जह काफी दिक्कत हो रही थी इसलिए माश्र स्ट खुद निकल गए थे हमें जह छोड़के यहाँ पे ताकि हम जो हैं यहाँ पे अज़ादी से घूम पाएं work चुपा लिया वो जह बात पूरे अमल कर चुके हैं हमें जिए शेडों के उपर भरोसा करना से यह था फिर भी हमने उनकी उपर नहीं किया और हम ने कितने सर हमले करा लेकिन उनको यहां पर उसे कोई फर्क नहीं पड़ा ओ जो हमसे पुल भी नराज नहीं अभी कुछ भी समझ नहीं आया कि आखिरकार कोई बंदा इतने आगे की कहस हो सकता है हम लोग तो कुछ दिन बात की बातों को सोचते है लेकिन शैडो हम इसा जो है बहुत दिनों की बात को सोचते है यहां पे वो जो है बहुत आगे तक देखते हैं सही बताओं तो मैं आज काफी ज़दा खुशों के जो शेड़ है वो जो हमारे साथ साथी हमने ज़ए शेड़ो को नहीं खोया उन्होंने ज़ए हमारे जयान बचाई अब हमारे साथ है वो तभी यहां पर एक लड़की बोलती है कि एक और रिपोर्ट अभी बाकी है यहां पे master के कहने पर एक secret mission पर गई थी उसके लिए मुझे माफ कर दीजेगा यहां पर तुम्हें यहां पर कोई भी नहीं डाटेगा तुम बिल्कुल भी टैंसर मतलो तुम जो बस अराम से रहो यहां पर तुम जो यहां पर सेफ हो गई हमें जया वही खुशी है इसी के साथ यह वाला जो वीडियो है यह खत्म होता है अगर आपको आगे वाला वीडियो है वो च लगती है कि नहीं लगती अगर आपको वीडियो अच्छी लगती है तो ही मैं अगले पाटो को ले के आता हूं तो आप से हाँ जोड़ की विंतिया की फ्लीस फोटी कमेंट कर दीजेगा अब मैं मिलूंगा आपको अगली वीडियो में जब तक के लिए बाई बाई